नमस्कार आप देख रहे हैं प्रताब का ब्लॉक्स ओफिस्यल हमें रामकला से आदाव आज किस वीडियों हम बात करने वालों आप जो गाय देख रहे हैं ये गाय जो है 28 बार इसे AI करा चुके किसान और हर 21 दिन पर ये हिट में आ जाती है और डिस्चार्ज करती रहती है डेली और बार बार रिपीट हो रही है किसान पूरी तरह से परेसान हो गए हैं अगर आपकी पसू इसी तरह से बार बार रिपीट कर रही है अब बार बार हिट में आ रहे ह यह वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन इसमें संपूर जानकर यह आपको मिलेगी एक किसान पार्ट 149 है आपको भी कोई वीडियो है या समस्या है तो आप भी अपना वीडियो भेज़ सकते हैं हमारा वार्षा नम जो किसान ने बोला है सुनिए यह सर डिस्चार्ज करती है जब हीट पर आती है तो जानवर को तंग करने लगती है हीट 21-21 दिन पर आ रही है लेकिन जो है डिस्चार्ज परड़े कर रही है 28 सीमन लगवा चुका हूँ तो देख सकते हैं सुने होंगे आपकी 28 सीमन लगव संहान हो गए है् तो दुखिशें इसमें रही कई दिक्कत हो सकता है कई कारण हो सकते हैं तो हमये हर् unless पर झेभर और घथेन vendo करके यह तो देखिए बच्चे धानी छोटी होने के कारण भी ऐसा देखने मिलता है बच्चेमीं और गरГभती नहीं होती है। और बच्चेदानी का infection, बच्चेदानी का infection हो गया हमारे पशु में, तो भी जो है हमारे पशु गर्वती नहीं ठेरती, और जैसे कि पशु हमारे लंबे समय तक हीट में रह रही है, हमें पता ही नहीं चल रहा है कब तक हीट इसका होता है, 18-18 गंडा या उससे जजादा होत जो भी आपके डॉक्टर है नेजिकी डॉक्टर है पसू डॉक्टर उनसे जरूर बात करिए कि यह ना गर्वती होने के क्या काराण हो सकते हैं तो खुद बताएंगे कि बच्चे दानी टेढ़ी है या बच्चे दानी गांठ है या इसका लंबे हीट है क्या समस्चा है वो जरूर आपको पता सलेगा लेकिन एक बात और ध्यान रखना है जैसे कि देखनक मिलता है जैसे आपके पसू आप बार-बार AI करा रहे हैं आपके पसू में कोई भी दिक्कत नहीं है कोई समस्चा नहीं है और बार-बार AI ही करा रहे हो तो एक बार आपको चाहिए कि अगर हिट में आ रही है अगर इतना सब हो रहा है तो एक बार जरूर करना है कि आप बुल के पास जरूर ले जाए सांड जैसे कहते हैं बच्चरा जैसे कहते हैं अगर आपकी गाए इस तरह का समस्चा कर रही है तो बुल के पास जरूर ले जाना है बुल यानि सांड तो ऐसा देखने को मिला है कि जो AI से नहीं गरवती ठैरती तो उसे बुल से दिखाने बाद गरवती हो जाती है हमने भी ऐसा देखा है हमारे पास गाय थी उस फिर जब उसके बाद हिट में आई था हम भी परयसान हो गयता है फिर हमने उसको बुल से दिखाया और बुल से दिखाने के बाद घरवती हो गई तो गवधार्ण कर लिया तो ऐसा भी समस्चा देखने मिलता है आप AI के ही भरोसे बहुत बार-बार ना रही है सबस्पहले इसके बाद अगर आप ऐसा ऐसा लंबे समयता के जो है कर रही है ना इससे जो आप एक बार बुल से दिखा दीजे उसके बाद अगर फिर हिट में आती है बुल से दिखाने के बाद दुबारा हिट में आती है तब हाँ आपके पसू के अंदर कुछन कुछ कुछ कमिया कु प्रविट हो रही है उस समय आपको देखने की मिल जैसे कि अगर बता देंगे इसके अंदर बच्चे दानी की इंफेक्शन है बच्चे दानी में गांठ है या जो है बच्चे दानी की सफाइी कराना है जो भी समस्य होगी ओ पसू डॉक्टर जरूर बता देंगे और जैसे सम रिस्टव और तो गर्वतिया श्रव रहता नहीं है ऐर वें बिल्कु नहीं रहती पानी ये पानी इसकी कि इलाज देशी इलाज की बारे में बात कर लेते हैं देखिए देशी इलाज तो बहुत से इलाज होते हैं लेकिन हमें यह जरूर पता होना चाहिए कि हमारे पसू जो है उसके बच्चे दानी कोई समस्या है जैसे कि बच्चे दानी छोटी हो गई है या बच्चे दानी में गन पास नहीं हो रहा है, तो गन ऐसी जगह पर ऐसी सब्से करते हैं उनको क्या है, कुछ पन डर्वण प सब्सक्राइक चले गए, पर उन्दी समगते हैं, उनको शिर्फ पैशन कमतलब है, मलबिक्सित नहीं है यह अधिक्तर first timer जो बच्छडी होती है first timer कतडी होती है भैएस होती है प maplepti है उनमें अधिकतर देखने मिलता है कि बच्चे भाडी होती जो है गर्ब सकते हैं इसके बार बर को आप इसे कीड़ी कभ दिय least ऑप अगर नहीं करा रहे हैं फिर आपको नहीं कब मिल जाएगी कि आप पसु हीट में आ रहे हैं आप बता रहे हैं अगर आप डिवोर्मिंग नहीं कराए हैं तो भी ऐसा समस्या देखने को मिलेगा जैसे कि हर तीन महिने पर हमारे पसु जो हती उन्हें कीडी की दवा दिया जाता है कीडी की दव अगर नहीं दे रहे हैं तो भी गर्वती नहीं ठहरेगी उससे भी समस्या हो सकता है पर डिवोर्मिंग जब भी करना है तो हमें सुभा खाली पेट जो होता है चारण नहीं खाय रहे हैं तभी इसको देना है जब सुभा खाली कीडिक दवा उसे जरूर दीजिएगा उसके बाद ही बुल को दिखाना है जैसे कि आप कीडिक दवा दे देंगे तो फिर जो हिट में आएगी तो सही तरीके से फिट में आएगी और भी जहें कर्बती ना होने के भाई कई कारण तो सामने आते हैं इसके उपाय हम क्या कर सकत इसके अदर बच्चेदाने में किया है कि गť रुकने के चांस ज्यादा हो जाते हैं तो इस तरह के जैसे आप करते हैं तो गर्वतिक चांस बढ़ जाते हैं और इसको साथ साथ आप जो है के मिनर मीक्चर पाउडर जरूर खिलाएए अच्छा वाला मिनर मीक्चर पाउडर ले ले जिए और अपने पसुक जो है अच्छा जो बिल्कुल बढ़ियां क्वाल्टी हो बढ़ियां अच्छे कमपनी का हो अच्छा जिए जो है कि दे वर्ण कराते हैं अच्छा दौर्ण चाहिए ब्राडंडर कंपनी बढ़ियां जो हो लोकल पोकल नहीं लेना है इसके बाद जो हिट में आती है तो इस से क्या है कि अंदर जो भी संक्रमन हो जो हमने बताया आपको देशी इलाजवार में इस से क जैसे कि देखा जाता है कि बच्चे दानी चोटी हो गई है और गर्व रुकने की चंपता बढ़ता है और जैसे आप डिवोर्विंग करा रहे हैं और जो बीडि कीरी हो जाती है अंदर के चुए जैसे होता है लेकिन कभी कभी गोवर बहुत टाइट हो जाता है उनके पेट म सदिक्त होता है तो यह सारी चीज़ आपको जरूर करना उसके बाद जो है आपकी जब पसू हीट में आती है अगर बाद आप एक चोड़ देजिए उसे फिर एसब करने के बाद आप बूल से जरूर क्राइए उसके बाद जो है उगर्वती फैर जाएगी और जो भी समस्य कि सान से करने चाहूं उसे बार अपने नज़्दी की पसू डॉक्तर से इसे बाद करिए क्या समझ सा है तो समस्य से आप जो है पसू डॉक्तर भी आप दवा करा सकते हैं जो भी होगा उसके साथ कर देंगे लेकिन जब इतनी बार आप आप आई करा रहे हैं तो आपका फर झाल झाल